हम सोचेंगे विस्की में टेस्ट क्यों नहीं आ रहा है? हम इसमें आइस डालना भूल गया था।
Jeevan, जिसे बोलचाल में Jeevan कुमार भी कहा जाता है, भारतीय सिनेमा के एक प्रतिष्ठित अभिनेता थे। उनका जन्म 24 अक्टूबर 1915 को कश्मीर में हुआ था। Jeevan का असली नाम ओमकार नाथ धर था। उनके पिताजी पुलिस में उच्च पद पर थे। Jeevan का बचपन काफी संपन्न माहौल में गुजरा, लेकिन जब वे तीन साल के थे तब उनके पिता का निधन हो गया। इसके बाद उनकी मां ने उनका पालन पोषण किया। Jeevan ने 18 साल की उम्र में अपना घर छोड़ दिया और फिल्म उद्योग में अपना करियर बनाने के लिए मुंबई आ गए। शुरुआती दिनों में उन्हें काफी संघर्ष करना पड़ा और उन्होंने कई छोटे-मोटे काम किए। उनका पहला बड़ा ब्रेक फिल्म फैशनेबल इंडिया में मिला, जहां उन्होंने एक छोटा सा किरदार निभाया। 1940 के दशक में Jeevan ने कई फिल्मों में महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई। उन्होंने 60 और 70 के दशक में खलनायक के किरदारों के लिए प्रसिद्धि पाई। उनकी अदाकारी का सबसे मशहूर पहलू था उनके संवाद और उनका विशिष्ट अंदाज। फिल्म नजराना, तीसरी मंजिल और कसौटी में उनके द्वारा निभाए गए किरदार आज भी लोगों के दिलों में बसे हैं। Jeevan ने 300 से अधिक फिल्मों में काम किया और उनकी सबसे प्रसिद्ध फिल्मों में अमर अकबर एंथनी, धर्मा, कुंवारा बाप और सोहनी महिवाल शामिल हैं। उन्होंने न केवल खलनायक के रूप में बल्कि हास्य भूमिकाओं में भी अपनी छाप छोड़ी। उनकी व्यक्तिगत जिंदगी में भी उतार चढ़ाव आए। Jeevan का विवाह कुमकुम से हुआ था और उनके छह बेटे और दो बेटियां थीं। उनके बेटे किरण कुमार भी भारतीय फिल्म उद्योग में एक जाने-माने अभिनेता हैं। Jeevan का निधन 10 जून उन्नीस सौ सत्तासी को मुंबई में हुआ। उन्होंने भारतीय सिनेमा को कई यादगार और अद्वितीय किरदार दिए, जिन्हें आज भी याद किया जाता है।